हेलो गाइस, एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। गाइस आज हम यहाँ राजस्थान जीके के क्वेश्चन कवर करने वाले हैं। आइए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन, पद्मश्री से सम्मानित प्रथम राजस्थानी पुरुष कौन थे? Right answer is option number three, Surya Kumar Bhuyan Padmashri से सम्मानित प्रथम राजस्थानी पुरुष थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, अजमेर मेरवाड़ा के प्रथम एवं एकमात्र मुख्यमंत्री कौन थे? Right answer is option number two, Haribhau Upadhyay Ajmer Merwara के प्रथम एवं एकमात्र मुख्यमंत्री थे। क्वेश्चन नंबर थर्ड, पद्म विभूषण प्राप्त करने वाली प्रथम राजस्थानी महिला कौन थी? Right answer is option number three, Shrimati Janaki Devi Bajaj Padma Vibhushan प्राप्त करने वाली प्रथम राजस्थानी महिला थी। क्वेश्चन नंबर फोर, राज्य की प्रथम विधानसभा के उपाध्यक्ष पद पर किसे चुना गया था? Right answer is option number two, Lal Singh Shaktawat को चुना गया था राज्य की प्रथम विधानसभा के उपाध्यक्ष पद पर। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ, मैग्सेसे पुरस्कार प्राप्त करने वाली प्रथम राजस्थानी महिला कौन है? Right answer is option number three, Aruna Rai प्रथम राजस्थानी महिला हैं जिनको कि मैग्सेसे पुरस्कार प्राप्त हुआ है। क्वेश्चन नंबर सिक्स, राजस्थान की प्रथम व एकमात्र महिला कौन है जिन्हें पद्मश्री और पद्म भूषण दोनों से सम्मानित किया गया है? Right answer is option number एक, श्रीमती रतन शास्त्री को पद्मश्री और पद्म भूषण दोनों पुरस्कारों से सम्मानित किया गया है। क्वेश्चन नंबर सेवन, प्रथम राजस्थानी अर्जुन पुरस्कार विजेता कौन थे? Right answer is option number two, doctor Karni Singh प्रथम राजस्थानी पुरुष हैं जिनको कि अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। Question number eight, doctor Karni Singh किस खेल से संबंधित थे? Right answer is option number one, निशानेबाजी से संबंधित थे doctor Karni Singh. Question number nine, निम्न में से मैग्सेसे पुरस्कार विजेता राजस्थानी कौन हैं? Right answer is option number two, doctor P K Sethi Magsaysay पुरस्कार विजेता हैं। क्वेश्चन नंबर टेन, राजस्थान के कौन से चिकित्सक कृत्रिम पैर के जनक कहे जाते हैं? Right answer is option number one, doctor P K Sethi को चिकित्सक कृत्रिम पैर का जनक कहा जाता है और यह राजस्थान के हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवन, निम्न में से कौन सा शहर जयपुर से सर्वाधिक दूरी पर स्थित है? Right answer is option number three, Barmer शहर जयपुर से सर्वाधिक दूरी पर स्थित है।
क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, निम्न में से किस दिशा में राजस्थान में वर्षा की मात्रा में उत्तरोत्तर वृद्धि होती है? Right answer is option number two, उत्तर उत्तर पश्चिम से दक्षिण पूर्व में उत्तरोत्तर वृद्धि होती है राजस्थान की वर्षा में। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, राजस्थान की सर्दियों की वर्षा मुख्यतः किससे होती है? Right answer is option number four, उत्तरी पश्चिमी हवाओं से होती है मुख्यतः सर्दियों की वर्षा राजस्थान में। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, राज्य का वह जिला जिसकी सीमा पंजाब एवं पाकिस्तान दोनों से मिलती है? Right answer is option number three, Ganganagar जिले की सीमा पंजाब एवं पाकिस्तान दोनों से मिलती है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, पंजाब की सीमा पर स्थित राजस्थान के जिलों की संख्या कितनी है? Right answer is option number two, दो। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, राजस्थान के पश्चिमी मरुस्थलीय भाग की चट्टानें किस भूगर्भिक काल की हैं? Right answer is option number four, Jurassic और इयोसिन युग की हैं राजस्थान के पश्चिमी मरुस्थलीय भाग की चट्टानें। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, राजस्थान की कुबड़ पट्टी कहाँ है? Right answer is option number four, Nagaur Ajmer में है राजस्थान की कुबड़ पट्टी। क्वेश्चन नंबर एटीन, बाड़मेर जिले के साथ निम्न में से किस जिले की सीमाएं नहीं जुड़ी हैं? Right answer is option number two, Sirohi जिले की सीमाएं नहीं जुड़ी हुई हैं बाड़मेर जिले के साथ। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, राज्य में रेतीले शुष्क मैदान एवं अर्ध शुष्क मैदान को विभाजित करने वाली रेखा कौन सी है? Right answer is option number three, पच्चीस सेंटीमीटर वर्षा रेखा है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, निम्न में से समीपवर्ती राज्यों का कौन सा जिला राजस्थान को छूता है? Right answer is option number four, Fazilka, Fatehabad और महिसागर ये सभी हैं जो कि समीपवर्ती राज्यों की सीमाओं को छूते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, सीकर जिले की सीमा निम्न में से किसे नहीं छूती है? Right answer is option number three, Alwar को नहीं छूती है सीकर जिले की सीमा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, निम्न में से समीपवर्ती जिलों का समूह है। Right answer is option number one, Nagaur, Pali, Udaipur और चित्तौड़गढ़ समीपवर्ती जिलों का समूह है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, निम्न में से कौन सा जिला मध्य प्रदेश की सीमा पर स्थित नहीं है? Right answer is option number two, Bundi.
क्वेश्चन नंबर 24, राजस्थान के कुल कितने जिले ऐसे हैं जिनकी सीमा किसी न किसी दूसरे राज्य को स्पर्श करती है? Right answer is option number 3, 23 जिले ऐसे हैं जिनकी सीमा किसी न किसी दूसरे राज्य को स्पर्श करती है। क्वेश्चन नंबर 25, निम्न में से किस जिले की सीमा पाकिस्तान से नहीं लगती है? Right answer is option number 1, Jodhpur जिले की सीमा पाकिस्तान से नहीं लगती है। क्वेश्चन नंबर 26, शीतकाल में भूमध्य सागर से उठने वाले पश्चिमी विक्षोभों से होने वाली वर्षा को राजस्थान में किस नाम से पुकारते हैं? Right answer is option number 1, Mavath नाम से पुकारते हैं। क्वेश्चन नंबर 27, राज्य का कौन सा क्षेत्र बांगड़ प्रदेश कहलाता है? Right answer is option number 1, Nagaur Sikar Jhunjhunu का क्षेत्र बांगड़ प्रदेश कहलाता है। क्वेश्चन नंबर 28, निम्न में से गुजरात का कौन सा जिला राजस्थान की सीमा से लगता हुआ नहीं है? Right answer is option number 1, Mehsana. Question number 29, Rajasthan का वह जिला कौन सा है जिसकी सीमा गुजरात एवं पाकिस्तान से लगती है? Right answer is option number 3, Barmer जिला ऐसा है जिसकी सीमा गुजरात एवं पाकिस्तान से लगती है। क्वेश्चन नंबर 13, राज्य के शुष्क मरुस्थल के भौतिकी, भौतिक विभाग की निम्न में से कौन सी विशेषता नहीं है? Right answer is option number 4, न्यूनतम तापांतर भौतिक विभाग की विशेषता नहीं है। क्वेश्चन नंबर 31, लूनी बेसिन नागौर उच्च प्रदेश व घग्गर का मैदान किस भौतिक विभाग के उपक्षेत्र हैं? Right answer is option number 3, उत्तरी पश्चिमी शुष्क प्रदेश के उपक्षेत्र हैं। क्वेश्चन नंबर 32, देश का सबसे गर्म एवं शुष्क प्रदेश कौन सा है? Right answer is option number 2, Rajasthan देश का सबसे गर्म एवं शुष्क प्रदेश है। क्वेश्चन नंबर 33, मालानी पर्वत राज्य के किन जिलों में विस्तृत है? Right answer is option number 2, Jalore और बाड़मेर जिलों में विस्तृत है मालानी पर्वत। क्वेश्चन नंबर 34, राजस्थान के संलग्न जिले कौन से हैं? Right answer is option number 2, Sirohi, Pali और नागौर राजस्थान के संलग्न जिले हैं।
क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, उत्तरी पश्चिमी शुष्क प्रदेश में वर्षा न होने का प्रमुख कारण क्या है? Right answer is option number four, Aravalli का वृष्टि छाया प्रदेश होना उत्तरी पश्चिमी शुष्क प्रदेश में वर्षा न होने का प्रमुख कारण है। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स, राजस्थान के सर्वाधिक निकट स्थित बंदरगाह कौन सा है? Right answer is option number two, Kandla. Question number thirty seven, Rajasthan के रेगिस्तानी क्षेत्र प्राक प्राक ऐतिहासिक काल के किस भाग का अवशेष है? Right answer is option number three, Tethys सागर का अवशेष है। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, बाड़मेर के सिवाना पहाड़ी क्षेत्र में स्थित गोलाकार पहाड़ियाँ क्या कहलाती हैं? Right answer is option number three, छप्पन की पहाड़ियाँ और नाकोड़ा पर्वत ये दोनों ही कहलाती हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, मावठ क्या है? Right answer is option number two, शीत ऋतु में राजस्थान में चक्रवातों से होने वाली वर्षा को मावठ कहते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टी, राजस्थान पृथ्वी के किस क्षेत्र में स्थित है? Right answer is option number two, उत्तरी एवं पूर्वी गोलार्ध में स्थित है Rajasthan. Guys in this video इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलें। Thank you.